Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे फूड एंड इंड्स के बारे में। तो यहाँ पे पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी के थोड़े बहुत हाईलाइट्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और फिर हम लोग देखेंगे कि किन लेवल्स पे यहाँ पे बाय करके क्या टारगेट्स लिए जा सकते हैं। प्राइस के अंदर देखेंगे तो आठ परसेंट या ऑलमोस्ट कह सकते हो नौ परसेंट का इंक्रीमेंट देखने के लिए मिल रहा है। एक काफ़ी अच्छा हम लोग को यहाँ पे फिर से breakout मिला है, तो उसके कॉन्टेक्स्ट में भी यहाँ पे हम लोग देखेंगे। मार्केट कैप वाइज देखा जाए तो कंपनी हज़ार करोड़ की है, मतलब एक काफ़ी छोटी कंपनी है अभी। मार्जिन देखोगे तो यहाँ पे चार परसेंट का है, ऐसा इसलिए क्योंकि कंपनी एफएमसीजी सेक्टर से आती है। यहाँ पे देखोगे तो सेक्टर एफएमसीजी है। बेसिकली अगर देखा जाए तो इनका जो प्रोडक्ट्स हैं वो आपका आपको देखने के लिए मिलेगा कि प्रोसेस्ड फूड जैसे कि पिकल्स वगैरह हो जाते हैं या फ्रूट का पल्प्स हो जाता है या आपका फ्रोज़न फूड वाली कैटेगरी आ जाती है, उन सारी चीज़ों में ये यहाँ पे ऑपरेट करती है। अब यहाँ पे आपको इसके बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड पीयर्स नहीं मिलेंगे। स्टैंडर्ड पीयर्स मतलब ऐसे कि जो कोई मार्केट लीडर हो अकेले। अभी कोई ऐसा फ्रोज़न फूड्स के अंदर या इन सारे बिजनेस के अंदर एक पर्टिकुलर ब्रांड आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो छोटे-छोटे कई ब्रांड्स हैं अभी इस वाले लेवल पे हमारे पास। तो अभी यहाँ पे देखा जाए तो फूड एंड इंस उस हिसाब से यहाँ पे सही कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो पिछले तीन साल से ये कंसिस्टेंटली छत्तीस परसेंट का एवरेज सेल्स ग्रोथ हम लोग को ला के दिया है। मतलब कि यहाँ पे सेल्स कंपनी की काफ़ी अच्छी हो रही है। और प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो वन एटी सिक्स परसेंट के आसपास का है। तो मतलब यहाँ पे कंपनी के अंदर, इस कंपनी पर्टिकुलर कंपनी के अंदर ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से आ रही है, मतलब कहीं ना कहीं ये मार्केट कैप्चर तेज़ी से कर रही है। दूसरी चीज़ ये कि हमारे पास ये जो इंडस्ट्री है ये भी इंडिया के अंदर काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है, क्योंकि देखो एक समय था यहाँ पे जब लोग फ्रोज़न फूड का बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि उसके अगेंस्ट थे या बहुत ज़्यादा खाना प्रेफर नहीं करते थे वो सारी चीज़ें, और जो बेसिकली हमारी एक ट्रेडिशनल खाना था उस पर ज़्यादा हम लोग फोकस करते थे। बट धीमे-धीमे कहीं ना कहीं समय चेंज हो रहा है और लोग भी थोड़ा बहुत मतलब अपना प्रेफरेंसेस चेंज करते हैं या कह सकते हो कि कई सारे अलग-अलग टेस्ट भी एक्सप्लोर करते हैं। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी की, कंपनी नहीं सॉरी सेक्टर की भी ग्रोथ यहाँ पे काफ़ी तेज़ नज़र आती है। अब एग्जैक्ट परसेंटेज अमाउंट नहीं पता इसके बारे में कि कितनी तेज़ी से ये इंडस्ट्री ग्रो कर रही है, लेकिन यहाँ पे कंपनी और इनके सारे पीयर्स को देखकर तो यही लगता है कि ऐसी इंडस्ट्री यहाँ पे इस समय फिलहाल तेज़ी से बढ़ रही है। अब नीचे आएंगे तो प्रॉफिट एंड लॉस में देखने के लिए मिलेगा कि पिछले कुछ सालों में यहाँ पे बहुत सारा इतना भी कोई ग्रोथ नहीं था, बट इस मतलब दो हज़ार इक्कीस के बाद से, स्पेशली कोविड के बाद से यहाँ पे ऐसे बिजनेसेस की थोड़ी बहुत एक तरह से कह सकते हैं कि कोविड ने आदत दिल-, दिलवा दी इस सारी चीज़ों की, और उसके बाद से लोग को थोड़ा बहुत हमको लगता है कि टेस्ट में भी अच्छा लगने लगा हो या कुछ भी हो। ऑल्दो सारी ग्रोथ इसके वजह से नहीं है यहाँ पे, ये जो थोड़ी बहुत सेल्स ग्रोथ इसलिए भी दिख रही है क्योंकि इन्होंने रिसेंटली अपना एक पर्टिकुलर ब्रांड भी मार्केट में उतारा था। पहले ये सिर्फ बी टू बी बिजनेस करते थे, मतलब बिजनेस टू बिजनेस। अब थोड़ा सा मतलब डायरेक्टली ये कंज्यूमर्स तक पहुंचना चाहते हैं, तो अपना ब्रांड भी मार्केट में उतारा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि नेस्ले है, नेस्ले सिर्फ दूसरे ब्रांड्स को कॉफ़ी प्रोवाइड करती है और अपना मार्केट में नहीं उतारती है कॉफ़ी। लेकिन कुछ समय बाद उसने क्या किया, ऐसा एग्जाम्पल हम सिर्फ हाइपोथेटिकल दे रहे हैं, ऐसा असली में नहीं था। तो उसके बाद क्या किया, मान लो कि नेस्ले अब चाहती है कि मार्केट में उतरे, तो अपनी कॉफ़ी उन्होंने रिटेलर्स को पहुंचाना स्टार्ट कर दी। तो यही चीज़ आप यहाँ पे समझ सकते हो। अब यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखोगे तो नेट प्रॉफिट के अंदर भी इंक्रीमेंट देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे अच्छा खासा। बीच में यहाँ पे 109 देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन वो आ जाता है हमारा अदर इनकम से, और अदर इनकम्स रिकरिंग नहीं होती है, बिजनेस से रिलेटेड नहीं होती है। प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे कम हुई है, थोड़ा सा ये कंसर्निंग है। अब यहाँ पे एफ आईज और डी आईज की होल्डिंग देखी जाए तो वो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी बढ़ रही है, पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे मेजरली बढ़ी है। अब यहाँ पे चार्ट्स पे आते हैं तो चार्ट्स पे देखो हम लोगों ने यहाँ पे दो बार बाइंग की थी। एक बार यहाँ पे हम लोगों ने बाय करने के लिए कहा था अगर बाइंग करनी है तो इन वाले लेवल्स पे कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखो इस वाले लेवल से breakout देने के बाद कंपनी यहाँ पे एक थोड़ा सा असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनाई थी और फिर से breakout देने के बाद यहाँ पे ऑल टाइम हाई अपना अचीव कर रही है। ये वाला टारगेट्स देके दोबारा हम लोग ट्रेड लिए थे जब पिछले बार हम लोग इसके बारे में बात कर रहे थे। अब देखा जाए अब हम लोग क्या कर सकते हैं, देखो सिंपल है, यहाँ पे कंपनी ऑल टाइम हाई अपना ब्रेक कर रही है यहाँ पे इस वाले लेवल पे, और यहाँ से एक आपको फिर से वॉल्यूम भी नजर आएगी। इस वाले कैंडल में आपको थोड़ी सी वॉल्यूम भी नजर आएगी, ऑल्दो इतनी ज़्यादा नहीं है, तो फिर भी यहाँ पे हम लोग ठीक ठाक एक टारगेट लेके यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। ऑल्दो अगर आप लोग लंबे समय के लिए इसको रखोगे तो ज़्यादा इफेक्टिव हो, हो, होगा, हमें ऐसा लगता है। अगर क्योंकि स्विंग ट्रेड लेना चाहते हो तो स्विंग ट्रेड में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा ये, क्योंकि इतनी ज़्यादा वॉल्यूम इसके अंदर आई नहीं है और लगातार वॉल्यूम इसके अंदर जो ग्रीन वॉल्यूम नीचे देखोगे वो कम हो रही है, तो मोमेंटम ऊपर साइड से थोड़ा सा यहाँ पे स्लो हो सकता है। अभी के लिए पूछो तो टारगेट यहाँ पे 15% 20% तक का आप लोग ईजिली ले सकते हो, स्विंग ट्रेडर्स की बात कर रहे हैं। और रही बात इन्वेस्टर्स की, तो इन्वेस्टर्स यहाँ पे बाय करके अभी कंपनी को रख सकते हैं अपने कुछ समय के लिए थोड़ा सा। लेकिन आप लोग को ये क्योंकि इंडस्ट्री नई है, आपको बीच बीच में इसको चेक करना पड़ेगा क्या कुछ चेंजेस आ रहे हैं इसके अंदर, क्या कुछ रेगुलेशंस आ रहे हैं इसके अंदर, क्योंकि नई इंडस्ट्री है फ्रोजन FOODS वगैरह, तो कुछ ना कुछ रेगुलेशंस इन फ्यूचर आएंगे ही हमारे पास। ऑल्दो यहाँ पे हम अगर आता है तो कुछ डिस्कस आपके साथ ज़रूर करेंगे, लेकिन आप अपने तरफ से भी पूरी कोशिश करिएगा कि आप लोग अप टू डेट रहो यहाँ पे। इसी के साथ फिलहाल चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.